rajasthan में चुनाव का बहुत कम वक्त बचा है। जुलाई महीने की शुरुआत में बड़ी-बड़ी राजनीतिक हलचलों के बीच पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की धमाकेदार रैली। जी हां, कोटा में हुई एक रैली के कई राजनीतिक मायने निकलते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा मायना निकल के आया है वो है कि vasundhara raje bjp में कहीं से भी कमजोर नहीं है। उन्होंने हजारों की संख्या में एक बड़ी भीड़ जुटाकर यह साबित किया है कि अगला चुनाव में वो एक बहुत बड़े चेहरे, बहुत बड़े प्रभाव के साथ में प्रचार करने वाली हैं। वसुंधरा राजे ने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की कविता में कमल खिलाने के आह्वान की बात जोड़ते हुए जो कार्यकर्ता हैं, जो उनकी टीम के लोग हैं, उनमें उम्मीद की जो किरण थी उसे और भी प्रकाशित कर दिया है। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप और आप देख रहे हैं thinq 360। Rajasthan के विधानसभा चुनाव में क्या होगा? rajasthan के विधानसभा चुनाव में bjp की ओर से मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा? rajasthan के चुनाव में bjp की ओर से इलेक्शन कैंपेन कमेटी को कौन लीडिंग करेगा, कौन नेतृत्व देगा? rajasthan के अंदर विधानसभा चुनाव में bjp की ओर से सिपह सालार कौन होगा? ये सवाल हैं। लेकिन इन सारे सवालों की तरह सबसे बड़ा सवाल है कि rajasthan के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की ओर से vasundhara raje का कद क्या होगा। इस कद को लेकर इशारा दिया दो दिन पहले अमित शाह ने उदयपुर में हुई एक रैली में, और इस इशारे के बाद में vasundhara raje की आज हाड़ौती में हुई भारी भीड़ के साथ जनसभा ने यह साबित किया है कि vasundhara raje कहीं से भी कमजोर नहीं है। साथ ही उनके सिपह सालार प्रहलाद गुंजल की जो लोकप्रियता है उसका आलम यह रहा कि भीड़ बड़ी संख्या में जुटी, कई विधायक और सांसद भी इसमें शामिल हुए हैं। साथ ही हाड़ौती से माहौल बदलने लगा है। तो क्या चंबल के रास्ते से rajasthan के बाकी इलाके में भारतीय जनता पार्टी का जो कमल है वो किस तरह से पुष्पित होगा, पल्लवित होगा, और इस पुष्पन और पल्लवन में vasundhara raje की क्या भूमिका रहेगी, यह बहुत शिद्दत से आज की रैली में तय हो गया है। vasundhara raje ने भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ के पुराने नेताओं को याद किया है, साथ ही कमल खिलाने का आह्वान किया है। ऐसे में यह साफ है कि अब vasundhara raje पूरे लाव लश्कर के साथ में, पूरी शिद्दत के साथ में अब चुनावी मैदान में हैं। अब तक धार्मिक और आध्यात्मिक यात्राओं से लगातार जनता के बीच रूबरू होती रही vasundhara raje बाकी जितने भी गुट हैं उनकी ओर से अलग थलग किए जाने की तमाम कोशिशों का शिकार जरूर होती रही हैं, कोशिशें ही रही है, शिकार वो नहीं हो पाई। लेकिन vasundhara raje ने आज की रैली के बाद एक बार फिर से साबित किया है कि भारतीय जनता पार्टी में फिलहाल अगर कोई बड़ा चेहरा है तो वो खुद हैं, दो बार की पूर्व मुख्यमंत्री, और साथ ही एकमेव रूप से, समन्वित रूप से अगर प्रयास किए जाने हैं तो उनके नेतृत्व में किए जाने हैं, क्योंकि कर्नाटक चुनाव के बाद जो स्थिति बदली, भारतीय जनता पार्टी को लगने लगा है कि अब सिर्फ और सिर्फ केंद्र के फेस पे क्या किसी स्टेट में चुनाव लड़ना चाहिए। इसके बाद यह तय हुआ कि मध्य प्रदेश में फिलहाल भारतीय जनता पार्टी की कमजोर स्थिति है, छत्तीसगढ़ में भी कमजोर स्थिति है। क्या भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव नहीं करवाएगी? क्योंकि अगर आप वहां विधानसभा नहीं करवा के लोकसभा चुनाव करवाते हैं तो क्या मैसेज इंटरनेशनल कम्युनिटी को जाएगा? आप जी ट्वेंटी की मीटिंग करवाते हैं वहां पे देश की ओर से अगर हो रही है, तो कश्मीर में अगर सब कुछ भला चंगा है तो भारतीय जनता पार्टी वहां विधानसभा चुनाव के बारे में सोच रही है निश्चित तौर पे, और लोकसभा से पहले ही सोच रही है या लोकसभा के साथ सोच रही है। अगर जम्मू कश्मीर में चुनाव होते हैं तो देश के लिए बड़ी प्रतिष्ठा का प्रश्न है, खास करके भाजपा के लिए, कि इस चुनाव में किस तरह से वहां जीत हासिल हो। ऐसे में एक साथ चार बड़े राज्यों में चुनाव, भारतीय जनता पार्टी क्या एक ही चेहरे पर, खास करके पूरी ही हिंदी पट्टी के आधारभूत चुनावों को भारतीय जनता पार्टी क्या एक ही चेहरे पे, केंद्र के ही चेहरे पे लीड कर पाएगी? ये बड़ा सवाल है। ऐसे में नीचे के जो सिपह सालार हैं उनमें मजबूत लोग चाहिए, तो इन मजबूत लोगों में फिलहाल आज की तारीख में वसुंधरा राजे काफी आगे आई हैं। कई गुट माने जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन वसुंधरा राजे की इस रैली ने साबित किया है कि वो अब अपने पूरे लाव लश्कर के साथ, अपने पूरे अंदाज के साथ चुनाव मैदान में हैं। और महंगाई राहत कैंप और उसके बाद जो गुलाबी माहौल कांग्रेस सरकार की ओर से बनाया है, उनसे लोहा लेने के लिए एक बार फिर से उनकी टीम तैयार है। राजस्थान की राजनीति से जुड़ी खास खबरों के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को।